तो खबरों में आज सबसे पहले जो सबसे महतोपून सनातन को लेकर जो दो दिगज संथ है उनको लेकर जो लगातार चर्छाय है चल रही ऊसे लेकर आगर बड़े कोशिश करने जा रहे हैं राधालाणी को लेकर जिस तरह से विवाद हुआ विवाद खड़ा किया गया या किसी ने कहा कि ये प्रसंगलत है वो प्रसंगलत है इसे लेकर आज हम दरसल चर्चा करने वाले बहुत खास मैमान हाला कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि वो आज चर्चाओं में रहे हो वो दरसल लगातार चर्चाओं में रहते हैं आज आप जिस शिव पुरान को जानते हैं उसक जाता है और चर्चा सिर्फ इस बात पर ही नहीं कि यह हुआ क्या है बाते इस बात की भी कि शिव पुरान को अगर घर-घर किसी ने पहुचाया तो वह आप सबसे पहले में आप से जाना चाहूंगा कहां किस तरह से विवाद खड़ा हुआ और क्या कुछ आप इसे लेकर कहन करना चाहते हैं जी प्लीज श्री शिवाय नमस्तु प्याम देखिए यह तो जो कथा पूर्व में कमलापूर करी गए तो वहां कथा की कुछ क्लिपिंग किसी ने काटी होगी और उस क्लिपिंग को चार-पांच जगा से डिवाइड तरके उसको एक बनाकर जन्मानस में द प्रमानित हैं ब्रह्म वेबर्ट पुरान के अंतरगर हैं और विशांस्त्रों में रादा रहस्य से पूस्तकों से काली पृट से निकलने वाली और पुछ प्रचूरासी कोसमें जो भूमी पर मंदिर बने हैं उन से प्रमानित हैं परंतु किसी ने उस वीडियो को काट काट कर आरे आरी तरी उसको शब्द निकाल कर उसको लोगों ने अलग अलग तरा से उसको बना लिया और जन्मानस में प्रेशित कर दिया जो लोगों के हिर्दाएं में हो सकता है रजवासियों के हिर्दाएं में या कहीं किसी ना किसी रूप में किसी को उस बास से केस हो जी हमने इस बात के लिए च्छमा भी कहा माँगा कि अगर किसी को कुछ बात का गलत लगाओ उच्छमा करिये जी तो आप ये कह रहे हैं ये यह इसमें कहीं कोई शकोष उभा नहीं है कि शिवपुरान गरगर पहुंच रहा है चर्चाएं चल रही है बहुत छोटे लाकों में मैंने देखा है कि जो आपने पूजा बताई है किस तरह से सुमवार को पूजा करनी है वो आज घरों घर अगर चर्चा का विशा है क्या आ पंदित प्रदी पिश्रा को टार्गेट किया जाए यह तो है कि जन्मानस में आज पूरा विश्व भारती नहीं विदेश में भी भगवान शंकर की ध्वजा पताका लेराई है जैसे जदर्गुरु शंकर आचार जी ने बहुत आनंद के साथ एक बाल्यवस्ता से भगव उनको ये बाते ठीक नहीं लगती तो एक दूसरे को काना फुसी करते हुए कुछ ना कुछ भड़ताते हुए इस तरह के मोदे उठा लेते हैं जिससे सनापन धर पर गर्म पर लोग हसें और उसका आच्छे पर जी एक और बड़ी बात है अगर आप अगर आप एक क्या क्य किया गया वह बहुत नाराज नजर आए आपसे जी परम पूझे रस श्रोमनी है वो तो राधा क्या उतार मानते हैं हम श्री प्रेमादन जी महराजी को ब्रजभूमी के रसिक संत हैं और आज तक उनकी कोई वानी में उनने कभी प्रोध नहीं थे कभी अप्शब्द नहीं करते हैं खुद भी उनको श्रबन करते हैं और समझ में नहीं आया जो कहीं ना कहीं कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस तरह का मुद्दा बनाकर हमारे को बददनाम करना चाते हैं हमारी जो फॉलविंग है उसको नश्ट करना चाते हैं जनमानस में जो प्रेम जमा हुआ है उचे गुर्देव को प्रणाम किया है नमन किया है कि गुरुजी मुझे भूलाते मैं पूरे उनके चरणों में साश्टांग गंडवत करते हुए जाता और सब चीज मेरे पास में जो चीज मेरे पास में है वह में उनको बहाँ जाकर दिखाता पर हो सकता है किसी कारणवस उ इतना प्रेम करती थी उनको भड़का देती है और राम जी को चौधा वरस के लिए बन भेज़ देती हैं तो हो सकता है जिनों उनको वीडियो दिखाई वो गलत तरह से दिखाई गलत विचार उनके सामने रखा इसलिए पूज गुरुदेयों के मुझ से शक्द निकला वाकि कर गया है मैं यह भी जानना चाह रहा हूं कि राधारानी राधारानी को लेकर एक बात है शादी से जुड़ा जो प्रसंग है एक उनके जन्द से जुड़ा प्रसंग है तो एक्चली यह है क्या यह आप हमारे दर्शकों को बताईए देखिए राधारानी का जन्द हुआ उनका प्राधट के हुए बरसाने में जाकर निवास किया बरसाने की पवित्र भूमे से तो ब्रज की पवित्र भूमी पर एक एक कण में चोरासी कोस में राधाजी सर्वस्व विराजमान है भगवान स्वयम राधारानी को ब्रज छोड़कर जब भगवान गए द्वारता के लिए तो राधारानी को पूरा ब्रज दे कर गए हैं कि राधा तुमको जो भजेगा प्रिष्ण उसके पीछे चले तो मेरी राधारानी तो पूरे ब्रज में निवास करती हैं कहीं ऐसा नहीं कि बरसाने में राधारानी नहीं है, या रावल गाउ में राधारानी नहीं है, या ब्रिंदावन में राधारानी नहीं है, या मत्रा में राधारानी नहीं है, प्रते एक स्थान पर, ब्रज के स्टेशन पर, मत्रा के रेलवे स्टेशन पर, जब आप वेल से उतरते हैं चरन राज आपको जब लगती है तो राधा राधा अपने आप अपके मुख से निकलता है राधा सर्वस्व विराज माने किसी के कहने से कि राधा जी यहाँ नहीं है या राधा जी वहाँ नहीं है यह गलग प्रसंग है ये लोगों ने केवल एक मुद्दा बना रखा है किसी ना किसी तरह से उसको बदनाम करने के लिए बाकी का विवहा का जो प्रसंग है ब्रह्म विबर्त पुरान के अंतरगर 144 नंबर पेज में जीता प्रेज गोरत की जो पुस्तक है उसके अंदर इसका वर्णन आता है कि भगवान स्वयम भगवान कृष्ण की साची और आनंद के साथ में ब्रश्वहनु जी राधा जी का विवहा अरण गोश्ट के साथ में पक्का करते हैं जब अरण गोश्ट के साथ पक्का करते हैं तो राधा जी अपनी छाया वहाँ छोड़ती है और राधा जी की छाया के साथ में उनका विवह होता है अब प्रसंग यह आता है कि अमन हरण किसको करकर लेकर गया अगर किसी से पूछा जाए तो वह करेंगे सिता जी का हनवान करने के लिए हनमान जी गय तो बहँ प्रसंग में रडाधा जी का नाम बारबार आया गया है isसलिए रधा जी के लिए पर्ण किया गया दिए अगर बोलेगाया है तो हमारे प्रमाणों से हमारे शास्त्रों से बहुत हर चीजह वही है जो इस पस्ष्टीकरण है या मेरा ख्याल है कि प्रेमानन जी महराज तक पहुंची है ऐसा आपका कहना है एक बात दूसरी बात कि महराज जी इसका एक कानूनी पहलू भी है आप केस करवाया गया है फाइयार वगेरा करवाई गई है क्या इसको लेकर आप कुछ कहेंगे या आपको कोई नोटस जारी किया चीज गलड़ है नहीं कानून भी तो देखेगा किसस्त्त क्या है अगर कानून घुज का मंधिर बना हुआ है अगर कानून देखेगा तो बेदा रुष। a भी को लेगा साश्टर कानून भी तो सामने आएगा सामने प्रजट करेगा पटीजी एक और बात है एक लंबा संघर्ष आपका रहा लंबे संघर्ष के बाद आज मेरा फ्याल है पूरी दुनिया में आप सुने जाते हैं अलग-अलग माध्यमों से एक तो खुच जब आप पीट पर बैठकर कथा क पीडिया के माध्यम से पूरी दुनिया में आप सुने जा रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी को लग रहा हो कि इतना इतना सफर इतनी उचाई इतनी बलंदी ये भी तो हो सकता है देखिए नामदेव, तुकाराम, मीरावाई, करमावाई, कविरदास, रविदास जी, महराजी ऐसे कई राष्ट्र के संत हुए जिनके पीछे लोग पड़े और उनको बदनाम करने का प्रयास किया गया ये कुल टोटल, मेरी राधारानी के परदे की आड में कुछ लोगे से हैं, जो भड़ताने का कारे कर रहे हैं, जो भोले भाले ब्रजवासियों को भड़ता रहे हैं ब्रजवासि इतना भोला होता है, हमने अपती व्यास्पीट से भी वर्णन किया, कि जब हम बाले अवस्था से ब्रज की भूमी पर ग्रबन कर रहे हैं, राधारानी के हमने भी 51 परिक्रमा करी, ब्रेज भोबर्दनाची की कई परिक्रमा करी, तो हम जब ब्रजवासियों स ने को कही ना कही किसी ना किसी तरह से लिजगाइट किया जा रहा है, उनको ब्रजवित गाली नहीं दी, आप पूरी वीडियो सुलियें, उस वीडियो में कभी किसी देवी को, किसी देवता को अपशब्द कहा हुआ बताये, तो ये प् tejफिशन, आप की चरणों में गुशारा कर देगी उस दिन मैं बरसाने पहुच कर वहां की जाड़ू लगा दूँगा और मेरी मा के चरणों में तो मेरा पूरा जीवान है पर मूल कहा जो गलत खेमिया लोगों को दी जा रही है वो जान कर दी जा रही है गलत बातें लोगों तक कुचाई जा रही है वो जिससे कहीं ना कहीं प्रदिश्रा को नीचा दिखाया जाए या शिव सवואाल को पूछता हूं बिलकुल आम एक आम दर्शक का यह सवाल आप समझ लिजे के शिव पुरान का जिक्र आपने अभी किया इससे पहले जो करना करने पहले या घर घर उसे पहुंचाने से पहले असल हकीकत ये ूपरान को लेकर या तो गलत जानकारियां थी या जानकारी ही नहीं थी क्या ये भी हो सकता है कि शिव महापुरान पर आपका जो कंट्रोल है जो ग्यान है जो अथाह आपका नॉलेज है और उसे जो आप घरगर पहुचा रहे हैं क्या वो भी किसी को डिस्टरब कर सकता है ये बात सही है कि धर्म के नाम पर बहुत सारी तमाम हम कई जगा तो ये कह हदिया जाता है कि धर्म के नाम पर यहां दुकाने खुली हुई है तो क्या किसी की नाराजगी भी हो सकती है जो कैसे पंडित प्रदीप मिश्णा को घेर लेना है जैसे रुद्राक्ष महुत्सों की बात आती है कुछ ना कुछ उल्टा सीधा निकालकर वो पब्लिक में आ जनवानस में जो पहुचा है तो यह तो भगवान शिव की कथा जब जनवानस तक पहुची है पहले भगवान शंकर के मंदिर आपने भी देखिया होंगे और जितने श्रोता भाई में मुझे सुन रहे हैं या कर्शन कर रहे हैं उनने भी देखे होंगे कि भगवान शंकर क के मंदिर में छोटे-छोटे बच्चे लोटा लेकर जा रहे हैं जल चड़ा रहे हैं लेडिस बुचार भुजुर्गम आता है जा रहे हैं गुरुष जा रहे हैं इस थान आज के समय में 12 जोतिलिंग में सारे जोतिलिंगों पर आप तो भीड मिलेगी चाहे आप केदार से सहन नहीं हो रहा कई लोगों को हो लगता है कि शंकर जी के मंदिर तक पहुचा दिया अब हमारे दुकान घंद्धे बाणि बंध हो गये अब हम क्या करेंगे तो लोगों को लगता थो है क्योंकि शिव से लोगों को जगतगुरु संकराचार जी ने भी जोड़ा था और ये शुव महापुराण ने भी सब को भगवान संकर से जोड़ दिया चोटी चोटी बातें जितनी चीजें हैं चाहे बेलपत्री से जुड़ी हो काली मिर्ची से जुड़ी हो काले तिल से जुड़ी हो जहत से जुड़ी हो एक एक चीज हमारी शुव पुराण में बढ़ना नाता है उसको अगर ध्यान से पढ़ोगे एक एक चीन का ध्यान करोग के लिए सब कुछ समाया हुआ है उसको अगर वेक्ति बड़े दिल से बस यह है कि दुनिया के लोगों को तो विरोध करना है और विरोध किसी दूसरे का नहीं जो दुनिया में उपर बढ़ता है उसी का पाउं खिचा जाता है विरोध के वन इतना है कि प्रदिक मिश्राजी की लोग सुनते क्यों घर घर में मेरी माताय मेरी जी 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 जा मेरे बच्चे घर घर के अंदर आकिर संकर की अ शुनिके क्यों वुए जा रहे है आचします सब्से प्रदीप मिश्रा वाक्य है कि पंडित प्रदीप मिश्रा हमेशा विवादों में रहते हैं मसलें ड्रेस कूट की बात आ गई या एक और प्रसंग वाइरल कर दिया गया था कि बेल पत्र में शहद लगाकर वाला एक प्रसंग था इसे मैं दूसरे तरह से पूछना चाहता तारगेट क्यों? रोड पर लोग बेट कर कथा सुन रहा है पेड़ों के नीचे बेठे हुए कारण क्या इनको किसी ने गाड़ी भेजी बस भेजी या टिकेट दिया या पैसा दिया ये उनके अंदर का शंकर्टी के प्रती विश्वास भरोसा जागरित हुआ है और वही लोगों को खल रहा है इतना भरोसा प्रदीप मिश्वाणी पर क्यों कर रहा है शुमहापुराण पर क्यों कर रहा है चलिए पंडित प्रदीप मिश्वास आप हम ऐसा जुड़े बहुत बहुत धन्य